In this video I am going to describe you what is the cost of living for an aspirant who is living in Delhi. I know आप में से बहुत से ऐसे एस्पिरेंट होंगे जो अभी दिल्ली आकर upsc की तैयारी के बारे में सोच रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि दिल्ली आकर रहेंगे। लेकिन सबसे पहला सवाल कि दिल्ली में रहने का मंथली खर्च कितना होगा, एक मंथ में आपका कितना पैसा खर्च हो जाएगा। इसके साथ में हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अगर आप एक न्यू एस्पिरेंट है, आपको दिल्ली के बारे में बिल्कुल कुछ नहीं पता है, तो आप किस हिसाब से वहाँ पर होने वाले ठगी से बच सकते हैं, या फिर किस हिसाब से आप अपने पैसे को जितना हो सके उतना कम कर सकते हैं, जितना हो सके अपने एक्सपेंस को रिड्यूस करने की कोशिश कर सकते हैं। सो हेलो एवरीवन, नमस्ते India and wonderful welcome to Civil Aspirant. I hope आप सभी लोग काफ़ी बेहतरीन होंगे। My name is Mukesh Pukhraj and चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ों को समझाने की कोशिश करूंगा कि दिल्ली में आना ज़रूरी है या फिर नहीं है, इसके बारे में भी हम वीडियो के अंत में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि दिल्ली में किस हिसाब, किस जगह पे सबसे ज़्यादा एस्पिरेंट रहते हैं। देखिए, दिल्ली में आपको दो जगह देखने को मिलेगी। हिंदी मीडियम का जो सबसे बड़ा क्राउड का जो एरिया है वो है मुखर्जी नगर। जो इंग्लिश मीडियम का जो क्राउड का एरिया है वो है करोल बाग या फिर ओल्ड राजेंद्र नगर जिसको बोलते हैं, जहाँ पर आपको दिल्ली की जितनी भी इंग्लिश मीडियम की पॉपुलर कोचिंग हैं वो आपको वहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। मैं आपको सबसे पहले राजेंद्र नगर के बारे में बताता हूँ और उसी के अंदर अगर आप मुखर्जी नगर के बारे में सोच रहे हैं तो उसके अंदर ज़्यादा कुछ फर्क नहीं होगा। Old Rajendra Nagar as compare to Mukherjee Nagar ज़्यादा महंगा है, क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश मीडियम के बच्चे आते हैं और वहाँ पे एक छोटी सी जगह पे और सीधा सा वो एक सिटी वाला एरिया भी कह सकते हैं उसको, ठीक है, पॉपुलर एरिया में से एक एरिया है। तो वहाँ पे सीधी सी बात है कि वहाँ पे प्राइस ऑलरेडी हाई पे रहते हैं और भीड़ के कारण और ज़्यादा प्राइस बढ़ जाते हैं। हम समझते हैं कि कितना खर्च हो सकता है। देखिए, अगर आप दिल्ली में रह रहे हैं और अगर आप कोचिंग के जस्ट आसपास में रो-, रूम लेते हैं, आपको वहाँ पे अगर आप सिंगल में रहते हैं तो आपको मिनिमम जो रूम का चार्ज पड़ेगा वो करीब पंद्रह से सोलह हज़ार पड़ेगा। आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको कहीं पे ज़्यादा तो नहीं बता रहा, मैं आपको बिल्कुल सही बता रहा हूँ। अगर आप सिंगल रूम लेने की कोशिश करेंगे तो आपको करीब करीब चौदह से सोलह हज़ार के बीच में आपको रूम देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में अगर आप शेयरिंग में रूम को लेते हैं तो आपको वही रूम आपको करीब करीब आठ से दस हज़ार के बीच में आपको रूम देखने को मिल जाता है। अगर आप शेयर करके रहते हैं तो छः हज़ार तक भी जा सकता है अगर रूम की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो। वहाँ पे यूजली जो रूम के चार्जेज है वो यूजली इसी हिसाब से रहते हैं। बाकी आप डिपेंड करता है कि आप किस हिसाब से अपने पैसे को बचाने की कोशिश करते हैं, कितने लोग शेयरिंग में रहते हैं। आप में से बहुत से लोगों ने यूट्यूब पे वीडियो भी देखा होगा, काफ़ी लोग बोलते हैं कि हम दिल्ली में रह रहे हैं और हम पाँच हज़ार में भी साथ, अ, रह रहे हैं। वो लोग काफ़ी ज़्यादा शेयरिंग में रहते हैं, दो से तीन लोग, अ, साथ में मिलकर रहते हैं, तो इसके कारण उनका प्राइस कम हो जाता है। नाउ वी विल डिस्कस कि अगर आप राजेंद्र नगर में रहना चाहते हैं और अपने प्राइस को कम करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। देखिए, अगर आप राजेंद्र नगर में से थोड़ा सा दूर, अगर आप पटेल नगर की तरफ थोड़ा सा आप चले जाते हैं तो वहाँ पे आपको काफ़ी फ़ायदा देखने को मिल जाता है। जैसे कि आपको दो एरिया वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, एक तो पटेल नगर है और एक सादीपुरा है। ये दोनों करोल बाग से दो मेट्रो स्टेशन के डिस्टेंस पे हैं। वहाँ पे आपको जो रूम देखने को मिल जाएगा वो छः से आठ हज़ार के बीच में आराम से देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप, अ, दो से तीन लोग मिलकर रहते हैं तो आपको पर आदमी का कम से कम चार से पाँच हज़ार के अंदर आराम से आप खर्चा अपना निपटा सकते हो और वहाँ पर रह के अपनी तैयारी को कर सकते हैं। सो ये हमने डिस्कस किया राजेंद्र नगर के बारे में कि अगर आपका रहने का खर्चा है वो कितना आएगा, डिपेंड करता है कि आप किस हिसाब से रहते हैं। अगर आप सिंगल रहकर अगर सोच रहे हैं कि आप सिंगल ही पढ़ेंगे तो आप सोच के चलिए कि आपका मंथली खर्च करीब करीब चौदह से पंद्रह हज़ार के आसपास जा सकता है, और अगर आप दूर रहेंगे तो आपका वही छः से आठ हज़ार के बीच में जा सकता है रहने का खर्च। नाउ वी विल डिस्कस खाने का खर्च। आप दिल्ली में किसी भी जगह पर रहिए, मिनिमम आपको तीन हज़ार रुपये टिफिन की सुविधा देखने को मिल जाती है। तीन हज़ार में आपको दो टाइम का खाना मिलता है, जो ऐसा खाना होता है जिसको खाकर सिर्फ जिंदा रहा जा सकता है। मतलब उस खाने को खाकर आप मरोगे नहीं, इसकी गारंटी है, पर जिंदा रहोगे हेल्थ की कोई गारंटी नहीं होती है। खाना कुछ इस प्रकार से मिलता है, सब लोग वैसे ही खाना खाते हैं, कोई स्पेशल नहीं हो आपके, आप ये सोच रहे हो कि आपके पिताजी ये हैं या फिर आप इतने ऐसा आराम से रहे हो तो आपको अच्छा खाना मिलेगा, नहीं। खाना वहाँ पे लगभग हर जगह पे ऐसा ही मिलता है। बाकी वो डिपेंड करता है कि आप कुछ बढ़िया होटल में रोजाना खाना खा रहे हो तो आपको थोड़ा सा वो प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। या आप सोच रहे होंगे मैंने खाने की बुराई क्यों की है, इसको समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो वहाँ पे एक दूसरी सुविधा भी देखने को मिलती है, वो है होम कुक की या फिर हाउस हेल्पर की। मतलब कहने का मतलब आप मेड रख लो, किसी कुक को रख लो जो आपके लिए खाना बना के जाएगा। और ये अगर आप सिंगल के लिए करते हो तो ये तो प्रैक्टिकली पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा महंगा भी पड़ जाता है और सिंगल के लिए खाना बनता भी सही नहीं है। तो मैक्सिमम एस्पिरेंट वहाँ पे क्या करते हैं कि काफ़ी लोग शेयरिंग में रहते हैं या फिर एक ही बिल्डिंग में दो तीन लोग अगर रह रहे हैं तो वो दो तीन लोग मिलकर एक कुक को हायर कर लेते हैं और वो कुक बना के खाना बना के जाती हैं और खाना अच्छा बनता है। आपने जो अभी बस्सी का जो वीडियो सुना होगा, अनुभव बस्सी जिनका नाम है, उनका जो यूपीएससी के ऊपर कॉमेडी का वीडियो आया था, वो बता रहे थे कि उनके कुक काफ़ी घटिया खाना बनाती है। वैसा कोई जितना जो वो जितना बता रहे थे उतना भी घटिया खाना नहीं बनाती है। बट हाँ, अगर आप बाहर का खाना खाओगे उससे लाख गुना बेटर होगा। उसमें फ़ायदा ये होगा कि अगर आप कुक जो अगर कुक आके आपके लिए बना के जा रहा है तो थोड़ा सा आपको एक्सपेंस भी बढ़ेगा, थोड़ा सा आपको महंगा भी पड़ेगा। एक्सपेंसिव होने के पीछे रीजन ये है कि आपको खुद को सब्जियाँ वगैरह भी लानी पड़ती हैं, और कुक का भी चार्ज थोड़ा सा होता है, किचन का भी चार्ज होता है, गैस सिलेंडर का भी होता है, थोड़ा सा महंगा पड़ता है। बट फ़ायदा ये है, एक तो आपको खाना अच्छा मिलेगा। सेकंड थिंग, अगर आप बाहर का खाना खाओगे तो आपको कहीं ना कहीं स्टोन होने की शिकायत रह जाती है, पथरी हो जाएगी तो कहीं ना कहीं ऑपरेशन के अंदर वहाँ पे पैसा लग जाएगा। तो उस जगह पे पैसा बचाने के चक्कर में आप बर्बाद मत होइए। सबसे बढ़िया एक काम कीजिए, कुक लगाकर खाना बना सकते हो, अच्छा खाना बन जाएगा। ये हमने बात कर ली खाने के लिए, करीब करीब आपको तीन से चार हज़ार रुपये खाने के अंदर लग जाते हैं और मैंने आपको पंद्रह से सोलह हज़ार के आसपास का ये आपको सुविधा बता दी। Now we will discuss about the Mukherjee Nagar Hindi medium का एरिया। देखिए, हिंदी मीडियम के एरिया में भी आपको लगभग इसी प्रकार का चार्जेस देखने को मिल जाता है, बट थोड़ा सा कम वहाँ पे देखने को मिलता है। अगर आप बिल्कुल पास में, मैं आपको इंग्लिश मीडियम का थोड़ा सा एग्जाम्पल देकर समझा तो फिर हिंदी मीडियम की तरफ आता हूँ ताकि थोड़ा सा समझ में आएगा। मैंने आपको बताया कि कोचिंग के एरिया में वहाँ पे कौन कौन से पॉपुलर कोचिंग है। बाजीराम एंड रवि वहाँ पे देखने को मिल जाएगी, के जी I S वहाँ पे देखने को मिल जाएगी, विजन I S वहाँ पे देखने को मिल जाएगी, दृष्टि, सुब्रा रंजन, नेक्स्ट I S, इसके साथ में अनअकैडमी का ऑफिस भी वहीं पे देखने को मिलेगा। एंड नाउ जो खान सर भी बता रहे हैं कि अपना जो ऑफिस है वो भी वो करोल बाग के वहीं पे खोलेंगे। आप उनके जस्ट 500 मीटर की रेंज में रहेंगे तो वो आपको एरिया में बता रहा हूँ पंद्रह सौ सोलह हज़ार के आसपास में। और जो पटेल नगर और जो सादीपुरा मैंने आपको बताया वो उसी से दो मेट्रो स्टेशन दूर पे है। मैक्सिमम अगर आप मेट्रो से सफ़र करते हैं तो 10 से 15 मिनट का रोजाना का सफ़र होगा, ये वहाँ का सफ़र रहेगा जो मैं आपको भी बता रहा हूँ। सॉरी फॉर क्योंकि काफ़ी ज़्यादा उमस हो रही है, इसके कारण इन चीज़ों को करना पड़ रहा है मुझे। सो, हमने बात कर ली राजेंद्र नगर के बारे में and now we will discuss about the Mukherjee Nagar. Mukherjee Nagar में पॉपुलर कोचिंग है, दृष्टि आई है, दया आई है, संस्कृति आई है, विजन आई के भी ऑफिस आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे और मल्टीपल कोचिंग जो कि हिंदी मीडियम की पॉपुलर कोचिंग है वो वहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। मुखर्जी नगर के अंदर अगर आप आसपास में रूम लेते हैं कोचिंग के आसपास में, तो वही चार्जेज आपको करीब दस हज़ार के आसपास में देखने को मिल जाता है। Mukherjee Nagar as compare to Rajendra Nagar थोड़ा सा सस्ता है। अब आपका रहता है कि आपको इसको थोड़ा सा कम करना है तो कैसे कर सकते हैं। कोचिंग से थोड़ा सा दूर आपको वजीराबाद देखने को मिल जाता है, संगम विहार देखने को मिल जाता है। वहाँ पे कोचिंगों के वहाँ पे आपको कोचिंग से आने के लिए आने जाने के लिए रोजाना रिक्शा देखने को मिल जाता है, टेम्पो देखने को मिल जाता है, जो कि आपको दस रुपये में रोजाना के लिए अप डाउन करने के लिए इतना चार्जेज आपके लिए रहेगा उसका। तो आप वहाँ पर रह सकते हैं। वजीराबाद में आपको काफ़ी कम प्राइस में रूम देखने को मिल जाते हैं, करीब सात से आठ हज़ार में रूम देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आप आराम से शेयरिंग में रहेंगे दो तीन जने, तो आपको पर मेंबर का चार्ज करीब करीब आपको साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार के आसपास में पड़ जाएगा अगर आप वजीराबाद के वहाँ पर रहते हैं तो। रूम वहाँ पर ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं और खाने के लिए सुविधा दोनों तरफ एक जैसी रहती है। हमने बात कर ली दोनों के बारे में, अब हम बात करते हैं मोटा मोटी तौर पर कि कितना आपका खर्च हो सकता है। देखिए मैक्सिमम बच्चे जो दिल्ली आते हैं वो कोचिंग के लिए आते हैं। आप कोई भी कोचिंग कीजिएगा, आपका मिनिमम जो खर्च मैं आपको बता रहा हूँ वो करीब करीब एक लाख दस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार के आसपास कोचिंग का खर्च रहता है अगर आप जीएस को जीएस को सिर्फ पढ़ते हैं तो। ऑप्शनल को इंक्लूड करते हैं तो ये क्या एक खर्चा आपका करीब दो लाख के आसपास चला जाता है। और इन सारे खर्च को टोटल काउंट करते हैं तो एक करीब करीब आपका साढ़े तीन लाख से चार लाख के आसपास में पूरे साल का खर्च हो जाएगा, कोचिंग को, ऑप्शनल को, इन सारे हिसाब को अगर आप टोटल काउंट करते हैं तो। और वो तब जब आप खर्चे को बचा रहे हैं तो। अगर आप उसी खर्चे को थोड़ा सा ज़्यादा करते हैं, जैसे कि मैंने आपको राजेंद्र नगर में आपको पंद्रह हज़ार का रूम बताया है, खाने को इंक्लूड किया, तो महीने के आपके बीस हज़ार आराम से हो जाते हैं वहाँ पे। अगर बीस हज़ार काउंट करते हैं तो साल के सिर्फ दो से ढाई लाख रुपए खाने के और रहने के हो जाते हैं। कोचिंग के दो ढाई लाख रुपए हो जाते हैं तो साढ़े चार लाख रुपए ऐसे हो जाते हैं। तो इस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि पैसे को बचाया जा भी सकता है और खर्च भी किया जा सकता है। नाउ हम डिस्कस करते हैं क्या दिल्ली में रहना ज़रूरी है या फिर नहीं है। देखिए दिल्ली एक ऐसा एरिया है जहाँ पे एक हाइप आपको देखने को मिल जाती है, वहाँ पे काफ़ी बच्चे कोचिंग के लिए जाते भी हैं और लोगों बच्चों को लगता है कि दिल्ली जाने से सिलेक्शन हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि अगर आप यूपीएससी के सीरियस एस्पिरेंट हैं, आजकल के जो नए नए एस्पिरेंट आ रहे हैं वैसा नहीं है। आपने भी आजकल यूट्यूब पे देखा होगा, मैंने भी रिसेंटली मैं विजिट कर रहा था, कुछ एक बच्चों को मैंने देखा जो किताबों को लेकर खाना बना रहे हैं और दिखा रहे हैं कि वो यूपीएससी एस्पिरेंट है। वो कोई भी यूपीएससी एस्पिरेंट नहीं है, वो सिर्फ शो अप कर रहे हैं। यूपीएससी के लिए इतना भी शो अप करने की जरूरत नहीं होती। अगर आप उस टाइप के एस्पिरेंट नहीं हैं, अगर आपको लगता है कि आप सीरियस एस्पिरेंट हैं, तो आपको दिल्ली आने की भी कोई जरूरत नहीं है। आज के टाइम में रीजनल सेंटर भी काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं। अगर आप दृष्टि आईएएस हिंदी मीडियम की सबसे बड़ी कोचिंग की बात करते हैं तो वो आपको जयपुर में देखने को मिल जाती है, प्रयागराज में देखने को मिल जाती है। अगर आप विजन आईएएस की बात करते हैं तो मल्टीपल सेंटर उसके देखने को मिल जाते हैं। अगर आप उसी जगह पे के जी आई एस की बात करते हैं उसके भी मल्टीपल सेंटर देखने को मिल जाते हैं, सुब्रा रंजन के भी मल्टीपल सेंटर देखने को मिल जाते हैं। मैं दो तीन नाम इसी कारण लग रहा हूँ ताकि आपको कोई ऐसा ना लगे कि मैं किसी एक कोचिंग पे ज़्यादा प्रेशराइज कर रहा हूँ। तो लगभग आपको सभी कोचिंगों के मल्टीपल सेंटर देखने को मिल जाते हैं, तो आप रीजनल सेंटर पर रहकर भी पढ़ सकते हैं।
रीजनल सेंटर पर फ़ायदा ये होगा कि एक तो आपको भीड़ भड़ाके से थोड़ा सा आपको दूर रहने का फ़ायदा मिलेगा, रूम सस्ता मिलेगा, खाने का खर्च लगभग एक जितना ही रहता है, रूम सस्ता मिलेगा तो आपको एक वो थोड़ा सा एक्सपेंस कम बच जाएगा। और थोड़ा सा आप दिल्ली में जो फ़ायदा होता है उससे ज़्यादा एक नुकसान भी दिल्ली पर रहता है कि आपका पॉल्यूशन वहाँ पे इतना ज़्यादा है कि आप बीमार भी काफ़ी जल्दी हो सकते हो। अब एक थोड़ा सा यहाँ पे मैं एक डिस्कस करना चाहूँगा कि दिल्ली में रहने के फ़ायदे क्या और नुकसान क्या है। दिल्ली में रहने का सबसे बड़ा फ़ायदा कि आपको एक पीयर ग्रुप वहाँ पे देखने को मिलता है। अगर आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं तो आपको सभी यूपीएससी के एस्पिरेंट देखने को मिलते हैं, लाइब्रेरी जाते हैं तो आपको यूपीएससी के एस्पिरेंट देखने को मिलते हैं, तो आपको सब जगह पे यूपीएससी यूपीएससी एक मोटिवेशन के लिए एक अच्छा सा एरिया देखने को मिल जाता है। सेकंड, आपको एक मोटिवेशन देखने को ये मिल जाता है कि जैसे कि आप किसी गली में जा रहे हैं, जो वहाँ के सीनियर बच्चे होते हैं वो इस हिसाब से बात करते हैं कि तुझे पता है कि यहाँ पर जो बच्चा रह रहा था उसने इंटरव्यू दिया था, तुझे पता है यहाँ पे जो रह रहा था वहाँ पे वो दिया था। तो आपको चारों तरफ से एक ही तरफ की बातें देखने को मिलती है। दूसरी बात, वहाँ पे आपको ऑप्शनल के लिए मल्टीपल कोचिंगें देखने को मिल जाती है। रीजनल सेंटर पर आपको कोचिंग के लिए ऑप्शनल के लिए इतने सारी कोचिंगें देखने को नहीं मिलती हैं। तो दिल्ली में रहने का एक ये फ़ायदा तो होता ही है। नुकसान में पॉल्यूशन वहाँ पे है ही है, खर्चा ज़्यादा है ही है, और सबसे बड़ा डिस्ट्रक्शन। अगर आप थोड़े से ठीक ठाक दिखने में हो और मन पे कंट्रोल नहीं है तो डेफिनेटली आप डिफरेंट टाइप के आप लपंग लपंगी बाजी में पड़, पड़ जाओगे, डिफरेंट टाइप के आप नशों में पड़ जाओगे। कहने का मतलब रोजाना कि आप बैठ के बैठकों में बहने लग जाओगे। आपने एस्पिरेंट वेब सीरीज में भी देखा होगा सब लोग बैठकर यूपीएससी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, वैसे आप करने लग जाओगे। या फिर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का जो लफड़ा होता है उसके अंदर भी आप पढ़ सकते हो। तो ये सारी चीज़ें भी वहाँ पे हो सकती है। तो एक नुकसान वहाँ पे वो भी होता है, बट अगर आपको मन पे कंट्रोल है तो इन चीज़ों से, इन चीज़ों के बारे में सोचने का विचार नहीं आना चाहिए। तो मैंने आपको एक मोटा मोटे तौर पे वीडियो का पूरा इंटेंशन था वो मैंने आपको समझाने की कोशिश की। First of all complete charge मैंने आपको बता दिया। एनुअल चार्ज करीब आपको साढ़े तीन लाख से चार लाख के आसपास में आ जाएगा। मंथली खर्च मैंने आपको बता दिया राजेंद्र नगर के आसपास में कितना रहता है, मुखर्जी नगर के आसपास में कितना रहता है, और कंप्लीट मैंने आपको वो भी पैरामीटर समझा दिया कि अगर आपको दिल्ली आकर रहना जरूरी है या फिर नहीं है। सो ओवरऑल इस वीडियो का जो इंटेंशन था मुझे लगता है खत्म हो गया है। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा अभी हमने व्हाट्सअप की सुविधा आपके लिए शुरू की है। अगर आपको कोई भी प्रिपरेशन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मेरे से बात कर सकते हैं। वहाँ पे कोई भी बच्चा ये नहीं पूछेगा कि रूम कहाँ पे सस्ता मिलेगा, मेरे लिए कोई अच्छा सा रूम ढूंढ लो, हम आपके लिए ये काम नहीं कर सकते। आपके लिए एक हेल्प मैं आप यहाँ पे कर सकता हूँ कि अगर आप दिल्ली में रूम ढूंढ रहे हैं तो आप किसी ब्रोकर्स के चक्कर में मत पड़िएगा। ब्रोकर्स के चक्कर में आप रहते हैं, लाइक अगर आप दिल्ली जाते हो और सडनली आप किसी रूम के लिए पूछते हो तो वहाँ पे आपको ब्रोकर्स देखने को मिल जाते हैं। ब्रोकर्स वो लोग होते हैं जो आपको बताएंगे कि हम आपको रूम तो दिखा देंगे पर हम आपसे इसके बदले में चार्ज लेंगे, और वो आपसे करीब करीब रूम का इक्कीस दिन का चार्ज ले लेता है। तो अगर आप ब्रोकर से जब भी बात करते हैं तो थोड़ी सी आप बार्गेनिंग कीजिए, वो आपसे इक्कीस दिन की जगह पे पंद्रह दिन का चार्ज लेगा तो भी आपके काफ़ी पैसे वहाँ पे बच जाते हैं। और यहाँ पर अगर खुद भी जाकर ढूंढना चाहो तो आपको टू लेट काफ़ी जगह पे देखने को मिल जाता है, तो आप खुद भी रूम ढूंढ सकते हैं। तो एक ब्रोकर के चक्कर में नहीं फंसते तो आपको रूम के अंदर थोड़ा सा चार्जेज, थोड़ा सा एक्सपेंस वहाँ पे कम हो जाता है और वो फ़ायदा आपके लिए हो सकता है। तो मैंने आपको मोटा मोटे तौर पे सारी हेल्प जितनी हो सकती थी वीडियो के माध्यम से वो मैंने करने की कोशिश की है। बाकी ऐसे ही टिप्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में जानकारी दी, अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप वहाँ पे आके हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। सिर्फ स्टडी के रिगार्डिंग कोई भी डाउट होगा और जेन्युइन डाउट होगा तो ही आपको रिप्लाई मिलेगा, अदरवाइज आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा। ये बात मैं आपको पहले बता देता हूँ। अगर आपका जेन्युइन रिप्लाई है, जेन्युइन सवाल है, तो आपको डेफिनेटली रिप्लाई मिलेगा, इसकी मैं आपको गारंटी देता हूँ। सो मिलते हैं ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में फिर, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ साथ में पढ़ते भी रहिए। किसी और दिन किसी और रोज़ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।